आजमा युटा इस्तो रोचक संदर्वत मैं समक्षे प्रस्तुत गर्षू मेरो प्यार हजूर। आमी आमरो जीवन का आलमा संपती कमाउनु वनेको पहलो प्रायरिटी मा राख्षू। संपती कमाई यू। अब क्ये गर लेता। शक्क्य होता। आमरो जीवन को अंते मुदेश्य बनेको ने शंपती कमाउनु होता। तेशो भए शंपती कमाई पछे क्ये गरनु पर्षाता। बहुत ही शुंदर भाव शैद को प्रशंग स्रवण गराउँशू आजमाता पहले। जिन्दगी मां स्वई चीज भुलनूश। सब चीज भुलनुश। तर एका दशीको बर्त ना भुलनुश। जिवनमा कती कुरा जानेरा कती कुरा नजानेरा गलतियरो भायवलान। ती पाप कर्म बाट मुक्षे प्राप्तिका लागी मात्त्र भायपनी एका दशीको बर्त ना भुलनुश। एक आधशीको महीमार बर्त शंग शदही नजीक्रहनुस्मेरु प्याल्याशुरू एसको बेगली अर्थ रहा बेगली महत्तोच रहो कलियुगओमा। मँचेय Akbar ॥्पापी उंचन कलिउका मुचेय Akbar ॥। सब चीज wäre, बन्हार कि अपूत कर्टे ? है र अरकोकुरा एउटा कथा प्रशंग शुनाऊच्छु है इमाता पहलाए शास्त्रमा बढ़ित कथा प्रशंग होय। ध्यान दिनुला एक चित्त बरसर्वन गर्नुष एक राजाली बहुते शुंदर महल बनाए। बहुते आकर्षक महल बनाए। अती शुंदर अती महल में नगर में राजा काईग शुदुलाए। थुलू पंडित लाए बलाए। पंडित जी हामरो नगर मा एउटा अती शुंदर मंदीर बनेगल शा तिसको पुजा अर्चना गर्णुष अजुरु पाल्नुवला। उन्ष महराज मह गर्शुू। पुजा अर्चना प राजा का एक पुत्र थी। उनको विभाहा वयो। दुम धाम्शंग बुहारी वित्रययो घर्मा। मंदीर बनायो। मंदीर मा पंडित राम्रो पंडित वित्रययो। पंडित लाए दैनिक नित्ते पुजा प्रारम्मा गर्यो। बड़ो शांतिको अनंदको अनुभूती स ऐक दिन को कुड़ा आओ, बुहारी चोरागा गाळी, विवुझीन, राजाको पुत्र बंदा बुहारी चामडी विवुझीन, एक दिन 各 राजाको चोराको जुन दाप थियू जेस्पमा तरवार थियू म्यान दाप के बूझनोंछत पए ना तो तरवार राखने चीज तेश मां बुहारी को नजर परे। अब राजा को छोरो तरवार्त उष्ले बोकेर हिन्ने नहीं भाई आले। तो दाप शिरानी अब राजा को छोरा उठनु मन्दा अगाडी। विउजी पसी नेंद्रा खुली आले। अब क्ये गरनी। उठावने कुरापनी भाई न राजा की पुत्र की पत्मीले उठावने उमने हाथ मा उठाये रहे , कुती सुंद्र से होँ हाँ ? कह स्तर दाप रहे। यो म्यान कथी सुंद्र रहे ? यो डाप नहीं अथी सुंद्र था बने तरवार कथी सुंद्र होला। उनला अरес रहेक्तिवी लागो और उनको मे आफ स्वामी राजालिय तुल्हा राजालिये दडाप को शुन्दर तामा उन्हेCI लट्थीन। उनलाए लग्ठीन। उनलाए तिव मैं दडाप बात तर्वार निकालेन। बिहान विविवान उन्हें विवजоров पा। उनकोई ऎक्षा वर दुए लिवश्व मीवान के इक बिवचले से 1 कनले, जब उन्हें तर्वार को छमक है यरदाहर औरे उन्हें िष्टी भहें कि हयरेख को हयरेई भहें कि तर्वार गों चमकले उन्हें उन्हें इसे ठीड़ेख कोई हैरेई हो जमकले उनका नित्रहर बंद भय रहात बाट जुक तर्वार फ्यातता कहशु राजा का छोरार बुहारी शुत्य ययुटेईविश्टारा छोरा भंदा पहि आफनो पती को तर्वार हेरी रहे कि बुहारी को हात बाटा तर्वार खशुर शुती रहे को पती को घांटी में तर्वार भर्यों खाओं को ठाओं पतीको मृतु भयो किनकित्यो अशाद्देई लाघने थियो चमधार तयो तरभारले आफनो पतीको घाठी मैं पर्यो आफनो पतीको मृतु भयो राजा को छोरा को मृतु बुहारेको कारन ले भयो। आद नुष्ट एका विहान है। श्रीमान मर्यो, बुहारीले विचार गरिन, बहुत सोचिन की मेरू पती, राजा को एकलो छोरा मेरू हाथ बाटा मरे को छा, एदी राजाला युकुरा थाभ हयो बने, मेरू शस्तुराला युकुरा थाभ हयो बने, राजाले मलाई शिदेई मृतु दंड दिने छन, फाशी हुने छा मेरो, क्ये गरू है भगवान, कस्तो आपताई लागो, कस्तारी फाशेमा युद दाभ को मोहाले युद को चमकले, युद को आकर्शकले, आज युद घटनाल निम्ति आयो, ओहु, बहारीले शोचिन, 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 आफनो पती को मरितु भाय को पीडा बन मोट को पछाडी लगेरा, गिशार दे लगेरा उनले लुकाएं, त्यो आफनो पती को लाश लाइ, तुलशी को मठ पछाडी लगेरा लुकाएं, तुलशी को मठ को पछाडी उनले लुकाई शेके बिचार करें, बिहाना जब पंडित, तुलशी लिनका लागी, तुलशी पत्र लेना कलागे, तुलशी दल लेना कलागे, त्यों मठ मा आउनेशन, ते थी बेला, पती मारेको आरोप मा उसलाई लगाउनेशू, रा मा जोगी नेशू, मा बचनेशू, उज्यालों उनके शमय बांकी थियो, प्लान गरेन रा उनले त्याई प्लान अनुछ, आर आफन पत्ता टिप नको लागे, तुलशी दल लेन अ गा लागे, उने तुलशी को मठ मा है, ते थी बेला, राजा के बुहारी बुहरई छित्च्याइन किरोटा – अरे मिरो पतिलाए मारी दियो, लौणा लौणा भचाउनु श मेरो पतिलाए मारी दियो। शबहे ले पंडितले मेरो पतिलने मारी दियो। राजा लेशो देत बभारी के भायों? बभारी ले भानीन पंडीत ले मेरो उपति ले मारे दियो. राजा लेए पंडीत लेए जील माला गया रिकोचना आधेशती. छोरा को अंतिम शंशकार गरियो. जब तेर दिन को कर्म शकियो तेस पसी राजा को मन मानेक शवाला रोट न थाले तो पंडीत लाई आपनो अगाडी खड़ागा न लगाईयो उभ्याईयो राजा ले शोचे यो पंडीत ले मेरो छोरो कीन मारेता छोरोर यो पंडीत को भीच दुश्मनी कीस हता आखेर फेरी बुहारीले भनी रहे कीछिन ता मेरो पतिला यो पंडीत ले मारेओ यो पंडीत ले मेरो स्रीमान ले मारेओ कीना भनी रहे कीछिन मेरो बुहारीले यो पंडित्र मेरो छोरा को सम्मन्द के थियो, दुश्मनी के थियो, श्वयम बुहारीले ने देखे पसी ता कारण जेशुके भहे पनी, मारेको ता पक्कई होला पंडितले, मेरो छोरो मारने ता पंडित ने होला श्वयम बुहारीले ने मने की छिनता, देरी शोचे राजा शिंघासान मां बशेरे आदिस्ती हो पंडित ले जुन हानेना सकेल्दित लेकिन रमेशंट, लेकल साउप। मेले जीवन मा कुणे जुटो बोली ना, कुणे जाल जहल प्रपंच गरी ना, छल गरी ना, जिन्दगी मा कुणे अशत्ते बोली ना, फेरी ममात यत्रो एल्जाम कीन लागे है प्रभो। उनले तु दर्भार थ्यागेर, तु दर्भार बाट बाईर निश्के। मेले जिन्दगी मा कुणा गल्ती गरी ना, कुषेद कु भालो सम्मा सोची ना, तु आजे मला, यत्रो आप्राथ कीन लागे। उन्हें रुदाई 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 दर्भार बाट बाएर निश्के रुदाई रुदाई ममाती एत्रो अप्राहत कीन लायो मैले की गलती गरेको छुर युँ श्रजाय मलाई मिल आज उन्हें शरासर आफना गुरु कहां गये को पंडीत जसको एक हाथ काटे र दर्भ जुटो बोलीन, कपट गरीन, छलचाम गरीन, बैमानी गरीन, तरा मेरो हाथ की न कात्ति हो। गुरुदेव उन्हें स्वदे, उन्हें बने। गुरुदेवले भने, हेरा मकशाई को भाग्ये बताऊनों शक्ति नौ। तिमी मेरो गुरु कहां जाओ। जसलाय मेले गुरु को गुरु कहां पुगे, उन्हें आवाज दिये गुरुजी उन्हें, गुरु उन्हें, गुरु उन्हें, बोलाई रहे उन्हें। गुरु उन्हें। गुरु का पत्नी निष्किए। गुरु का पत्नी निष्किए। गुरु गुरु का पत्नी निष्किए। ग गुरु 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 को ढें मरीरं व समयेएं। मंनेख गुरु में पत्न दुए मि आतुए मि पत्ना में। गुरु में समयादा से Taal. अभी इस पुमाआना का कंदीतमे वा सबूलातो disintegr वक्रह मुद्खतेुए fare । पंडित फेरी फार केर आये, गुरुदेव भनउन्षा बोलाए, गुरुदेव भनउन्छा गुरुु। गुरुदेव ले गुरुजी ले बित्रवाटा आवास दिये, क्यों भो athletes kore पंडीत बले, मेरो गुरु ले हजुर कहा पठाउन वायको। बन्रा उनले भने पछी आहा भनना क्ये भनना आयो। मा यूटा प्रश्ण लेर आयको छो। की प्रश्ण भननता। मेरो प्रश्ण एक सिन्मा मा राखुना गुरुदेव। तर तेस बन्दा आगाडी मा यूट कुरा पफचन शकेणा. की वह भननता? शोदनता? तेस बन्दीत ले मने, मअ भिहाने हजुर कह माये को थी, तपाँइन को पत्नीले, तपहले एथी गाली गहने क्या अपमान गहाने कि मेल युटा बजना शकेणा। मेले हजुर्ले आवाज देर भनाएको थी, कवता ही मरी इस तो आप शब्दा प्रियो करने वोगी, तपाइको शीदे वाले अपमान गरने वो श्रेम तपाइकी पत्नेली, मैले यो कुरा बोजना शाकीना। तपाइं एती ठोलो गुरु हुनोंछा, दुनियाले तपाइलाय मान्चा बहुत एठोलो विद्वान हुनोंछा तपाइं, तपाइंकी पत्ने कीना एस्ति हुनोंछा। यो सुनेरा, ती आफनो गुरु का गुरु अर्थात गुरुदेवले मुख फरी। जिन्दगी मा पहेलो चोटी कसेले मेरो बारेमा शोद्धाई आजा। मसंगा मेरो भाग्ये बताऊने, सव भाग्ये बताऊने मलाय दिदैचे कश्रेले अप्सर। आजा समसबाई जना आफनो भाग्ये शोद्ना आउँ थे। पहिलो चोटी मसंगे मेरो भाग्ये शोद्दैचे आजा कशेले। मना की कुराओ, तपाइकी पत्ने कीना एस्ति होनों छा। गुरुदेवले जोडे कुरा एत्ति ने हो। मोगिल्लो जन्ममा कउवा थी, प्रब मेरी इपत्नी गधा थी। यो गधा को यो गधी को पिठ्यूमा घाव भहे को थी उते दिवेला। मैंले अर्खो जन्ममा को कुरागर देश्य। मना उनले ब्याक्ख्या गरे। मा कववा यो गधी को धाड मा बसे रा एसको घाव मा मेरो ठोणले, मेरो चुच्चोले मैंले कोट्ट्याओ थी। तरह यो गधी पीडा भाय रा उप्रिदेए योप्रिदेए भाग थी। मैं इसलाइ खोजदेए खोजदेए फेर इसको शरीर मा पिठ्यूमा बसे रा फेर तेही घाव कोट्ट्याओ थी। शताई रहन थे मेले अगिलो जन्मको कुरा होयो। यो गधी भाग थी, मैं फेर इसको आँगमा तेके रा इसको घाव कोट्ट्याओ थी। उँ भाग थी, भागदा भागदा एक दिन इस गधी हरी द्वार पोगी। तरह मा अपने इसलाइ खोजदेए हरी द्वार में पोगी। मेले एस्लाइ भेट्टाे और फेर एसको आंग मा बसे आशको घ्रण उन्हें धाले मेरो चुच तो ले थाले जा स्री मेले गधी को घ्रण थुंंगे, चुच ले घ्रण चलाउं थि उन शहन शक्थीन रहे उस्पटक उफ्रिंदी दवडे र गंगा मा बगी द्यान दरूश। असाद्धे रोचक संदर्व मैंले तपाइका लागी प्रस्तुत गर्येकोशू। बजणुमानी। याँसे मात पाइले प्रस्टरुक मा बजणुमाला। कउवा तो गधिको पछी लागी रहेको थियो। उष्लाई आफनो चुचोले गधिको घाव मा कोट्ट्यावना बड़ो आनंद लागते। गधि भागते। उफ्रीर उष्लाई हरिद्वार को गंगा छेव मा पुगिव। उफ्रीदे गंगा मा दवडिदा आफनो घाव को पिडाशाहन नसाकेरा। उफ्रीर गंगा मा दवडिदा गधिर कवग कोवग दुबगई मारे। वगणुग, युग गधा मेरी पत्नीबए, युग गधि मेरी पत्नीबए, मह कवग cá Heo ई इसको पतिभईरेजणी। मैं ले मेरो चुच्पले मेरो ठैष्कोगाव कंवी ट्रुखाव जंसे एले आफनो मुख ले मेरो घ्रु summertime को अध्यिकेis, etc. में दुखनोपक कष्रम को लेजारे दुख़ाव तर्ली पर लेक। मुखनि में यले य organs गुर्णी बळाव . मनेरा ती गुरुदेव ले भने, आफनो प्रारब्दलाई ब्यक्ख्या गरदाई, पत्नी ले बोलेको दुर्बाद्चेको ब्यक्ख्या उनले गरे। गुरुदेव ॅजूर ले आफना कुर्या आता शुनावनो बोप्रभु , अब मेरु कु बारेमा बताई दुनु सुपикомणरे अनुठ नुफ पंडितलेフत हो शंत शादू सन्याशी तपश्वी थियो बावू। तिमीले एउटा प्रती बद्धता गरे का थियो। तिमी एउटा ठुलो शंत थियो। तिमीले कहिले जूटो नबलने का समखाय का थियो। तिमी एक ठाउमा बशेर तप गरे का थियो। उटा कशाई ले गाही लाई काटनक लागी हतियार उठायर लखेटी रहेको थियो। गाही उसको हाथ बाटा फुद किये र अगी अगी भाग देए थियो। कशाई ले खोजदई, खोजदई, तिमी शिता आई पगयो। रश्वदयो। गाही कता गयो। तिमी प्रण गरे का थिंव कि मौ शत्ते बोलने शही ना। मः सते बलने शूय. मम कहले ही ज्छूट बलने शाही ना. तिमोले हाथ, इशाए अगार गाई देखाई दि ans. कि तिमने कि ज्छूट बल दीना प्रेश How do you say? तिमोले हाथ, आट देखाई थे हो, आट जले आहां गाई चाही काुन जो गाई काटी थी, तो बुहारी बने रजन्मी। कोशाई गाई काटने वाला राजा को छोरो भयर रजन्मी। दनुस्ता शुंदर भाव, अती शुंदर भाव। तिमिले गाई यतागए को सभन, देखाई दियो। तो गाई पक्रिए रघ्यो, प्रकाटियो। तिम्मिले हातले इसारागर्र गाई देखाय कातियू ''? , तिम्मिले इसारागर्र गाई देखाय कातियू'' जो कर्म को भोग différents ? जसलाई मनस्यले नभोगी हुदे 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 ना, कर्मको भुग्तांत गर्ने पर्षा पर्षा, एसेले बार-बार मत्त पाहलाई पने निविदन गर्दा छोकी रामरू कर्म गर्णुष। सुन्दर कथा प्रसंग मैं यहां ने शकें, रामरू कर्म गर्णुष। यह कथा प्रसंग मैं बने को यूज अती सुन्दर भाव जस्ताई हामेले हमरो कर्मा को भुग्तांत गर्ने पर्षा पर्षा पर्षा। ठुलो पंडीत जसले अगिलो जन्ममा गरीको पापो को सजाय उनले आफनो पत्नी बाट भोगी रहे का थिये। अगिलो जन्ममा अषत्ते नबोलने कशम खाय का कारण पने तेसको प्रणामा सोर्वे जन्ममा हमेले सजाय पाय पन्डीतले। मनि विदन गर्दा चुगे हमरो कर्म गर्नुष। कर्मा गर्नुष। खूब कमावनुष। सामर्थे जती चत्यो बंदा, जरनदाआ कमाउनुषежде, तो कमाई को भूगपनि गरूष। के बल जुडियो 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 ता छोडियो, तिशको कुणाई पणी आर्धा चाइनुषी शंपती कमाय पसे क्ये गरनेता, कमायर मात्र हो देना, जोडियो जोडियो ता छोडियो एसको कुने पनी अर्था चाहिना, जिन्दगी भर दुख्खा गरियो, जोडियो, शंपती, बैभव जोडियो ता छोडियो अर्था चाहिना, तिसको शंपती कमाय पसे भूगपनी गर के बहुत मुघुली समत आतरं चा बहुत करें, वतनरे को बुह पुग्देना जोडियो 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 छोडियो नहोश बोगपनी गदा जानुश। यो शुन्दर भाव नहीं शक्केन छा। तपाईको मनमा जी सवाल हरु आये, जी कुरा बुजनवो तिसलाइक मनन गरनुश। ताकि तपाईको जीवन सुन्दर मनुश। बहुत ही सुन्दर।